नमस्कार, आप देख रहे हैं news india, आपके साथ मैं दीपिका सिंह। करते खबरों की शुरुआत बड़ी खबर के साथ, जहां लखनऊ के कोर्ट परिसर में फायरिंग की वारदात हुई है। गैंगस्टर संजीव जीवा की गोली मारकर हत्या कर दी गई। तो वकील की ड्रेस में तमाम हमलावर आए थे। आरोपी विजय यादव को गिरफ्तार किया गया है, साथ ही साथ हथियार बरामद किया गया है। विजय यादव का कोई बड़ा आपराधिक इतिहास नहीं है। इधर अखिलेश यादव ने कानून व्यवस्था पर सवाल खड़े कर दिए हैं। मुख्तार अंसारी का करीबी बताया जा रहा है संजीव जीवा। गैंगस्टर संजीव जीवा की गोली मारकर हत्या हुई है। विजय यादव का कोई बड़ा आपराधिक इतिहास नहीं है जिसने गोली मारी है, लेकिन सवाल कई खड़े हो रहे हैं। किस तरीके से अखिलेश यादव ने कानून व्यवस्था पर सवाल खड़े किए। नीरज मिश्रा हमारे संवाददाता इस पूरी खबर पर नजर बनाए हुए हैं। नीरज, देखिए, जो आरोपी है उसका कोई आपराधिक रिकॉर्ड नहीं है, जो हम तस्वीरें इस आरोपी की देख रहे हैं। जरा ये बताइए कि हत्या का पर्पस क्या था, क्या मोटिव था?
जी देखिए, सबसे बड़ी बात यही है कि अभी तक ये पता नहीं चला है कि आखिर विजय यादव ने क्यों मारा इतने बड़े माफिया को, वो भी कोर्ट परिसर में, और जबकि विजय यादव का कोई एक बड़ा कोई आपराधिक रिकॉर्ड नहीं है। एक मामला उसके ऊपर कोविड प्रोटोकॉल के उल्लंघन का है और दूसरा एक महिला के साथ भाग भाग जाने का मामला है, जिसमें बाद में समझौता हो गया था और इसके बाद ये मुंबई चला गया था और तीन साल मुंबई में रहा और वहां से अभी तीन महीने पहले वो लौट कर आया। अब बड़ा सवाल ये उठता है कि इस तीन महीने में वो किस माफिया के संपर्क में आया या किसने उसे ये पिस्टल उपलब्ध कराई। जो पिस्टल मिली है वो चेक रिपब्लिक की बनी पिस्टल है और जो गोलियां हैं उसकी वो three five seven point three five seven की मैग्नम अल्फा पिस्टल की गोलियां हैं, जो कि डेढ़ से दो हजार रुपए में मिलती हैं। आप समझिए कि किस तरह से इसी ये पूरा प्लान किया गया। विजय यादव को वकील के कपड़े उपलब्ध कराए गए, पिस्टल उपलब्ध कराई गई, जगह बताई गई किस समय संजीव जीवा कोर्ट पहुंचेगा। तो ये माना जा रहा है कि साजिश के पीछे कोई बड़ा शख्स तो जरूर है, लेकिन कौन है ये बात अभी तक सामने नहीं आ पाई कि आखिर इतना बड़ा दुस्साहस विजय यादव जैसे मामूली अपराधी ने कैसे किया। क्या इसके पीछे कोई बड़ी वजह है कि एक ऐसा माफिया जिसकी उत्तर प्रदेश में तूती बोलती थी, जिसके ऊपर बड़े बड़े कांड जिसके ऊपर लिखे गए थे, चाहे वो कृष्णानंद राय हत्या।
देखिए नीरज, ये तमाम बातें तो सामने आ रही हैं जिस तरीके से गोली मारी गई है। सवाल ये भी है कि कोर्ट परिसर की सुरक्षा व्यवस्था आखिरकार कैसी है। यहाँ सवाल तो खड़ा ही होगा, क्योंकि किस तरीके से आराम से यहाँ पर वकील की कपड़ों में यहाँ पे दाखिल हो जाता है, उस ड्रेस में दाखिल हो जाता है, उसके बाद गोली मार दी जाती है। और यही सवाल अखिलेश यादव ने भी खड़ा किया है।
जी बिल्कुल, देखिए सुरक्षा व्यवस्था को लेकर सवाल उठना बिल्कुल लाजमी है, लेकिन अगर आप कोर्ट परिसर पर देखिए कि जब वकील की तलाशी होती है, किसी अधिवक्ता की तलाशी होती है, तो वो उल्टा नाराज हो जाता है और लगभग कभी कभी मारपीट की भी नौबत आ जाती है पुलिसकर्मियों से कि आखिर हमारे ही कोर्ट परिसर में तुम हमारी तलाशी कैसे ले सकते हो।
हम्म
तो इस बात का भी फायदा विजय को मिला। विजय जानता था कि वकील की तलाशी लेने की हिम्मत पुलिसकर्मी यानी दो सिपाही जो बैठे रहते हैं गेट की, उनकी नहीं होती, क्योंकि एक साथ पचास से साठ वकील अंदर आते हैं और एक एक वकील की तलाशी लेना ये पुलिस कर्मियों के लिए भी कभी कभी संभव नहीं होता, और अगर वो लेते भी हैं तो मारपीट की नौबत अक्सर हो जाती है। लेकिन अब इस कांड के बाद उत्तर प्रदेश के डी जी पी ने सभी प्रदेश के जो अधिकारी हैं उनको पत्र लिखा है कि अब कोर्ट परिसर की सुरक्षा की जाए और चाक चौबंद व्यवस्था की जाए ताकि इस तरह की कोई वारदात ना हो पाए। अब देखिए जिस तरह से अतीक अहमद और अशरफ की हत्या पुलिस कस्टडी में की गई थी दो महीने पहले, उसके बाद अब फिर पुलिस कस्टडी में और वो भी कोर्ट परिसर के अंदर ये हत्या की गई, तो कहीं ना कहीं पुलिस की लापरवाही तो जरूर सामने आती है। लेकिन अब बड़ा सवाल यही है कि आखिर किसके इशारे पर विजय ने ये हत्याकांड को अंजाम दिया, क्योंकि विजय अभी हॉस्पिटल में भर्ती है, वकीलों ने उसकी पिटाई की थी जब इसने हत्या किया और भागने की कोशिश की, तो अभी इससे पूछताछ शुरू नहीं हो पाई है।
जी जी
लेकिन जो रिवॉल्वर और खोखे मिले हैं उसे बैलिस्टिक जांच के लिए भेज दिया गया है और जो और जांचें हैं इसके मुंबई और जौनपुर के कनेक्शन भी खंगाले जा रहे हैं।
चलिए नीरज, इस खबर पर नजर बनाए रखिएगा। बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी देने के लिए। इधर तेईस जून को पटना में विपक्षी दलों की एक बैठक होने वाली है, जिसमें कांग्रेस, आप समेत डी एम के समेत कई बड़े दल मौजूद होंगे। राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे इस बैठक में शामिल होंगे। के सी आर और नवीन पटनायक ने बैठक से फिलहाल दूरी बना ली है। तो पटना में विपक्षी दलों की अहम बैठक है। अब तेईस जून को ये बैठक होनी है। नीतीश कुमार की पार्टी जे डी यू के अध्यक्ष लल्लन सिंह ने बुधवार को बताया कि जो बैठक पहले बारह जून को होनी थी वो अब तेईस जून को होगी। इसमें कांग्रेस नेता राहुल गांधी भी शामिल होंगे। इसके अलावा कांग्रेस अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे, ममता बनर्जी, उद्धव ठाकरे, शरद पवार, केजरीवाल, हेमंत सोरेन, स्टालिन, अखिलेश यादव भी शामिल होंगे। इन सबकी सहमति से बैठक की तारीख को तय किया गया है। इधर बैठक में लेफ्ट के नेता भी शिरकत करने वाले हैं, शामिल होंगे, जिसमें सीताराम येचुरी, डी राजा, दीपांकर भट्टाचार्य जैसे नाम शामिल हैं। तो विपक्षी एकता को एकजुट करने की कवायद में जिस तरीके से नीतीश कुमार लगे हुए हैं, कहा जा रहा है कि इस बैठक की सलाह खुद ममता बनर्जी ने दी थी। तो तेईस जून को पटना में विपक्षी दलों की अहम बैठक होने वाली है।
इधर देश भर में बीजेपी चला रही है जनसंपर्क अभियान, तो महाजनसंपर्क अभियान का दूसरा चरण आज से शुरू होगा। देश भर में बड़े नेताओं को इस बाबत एक बड़ी जिम्मेदारी भी सौंपी गई है, यानी कि सभी राज्यों में बीजेपी नेता जनसंपर्क करेंगे। अस्सी करोड़ आबादी तक पहुंचने का बीजेपी ने लक्ष्य निर्धारित कर रखा है। एक माह के भीतर अस्सी करोड़ आबादी तक पहुंचने का लक्ष्य है। तो फिलहाल आपको बता दें बीजेपी का महाजनसंपर्क अभियान है, क्योंकि नौ साल पूरे हुए हैं और इस नौ साल के उपलक्ष्य में जनता तक अपने तमाम कार्यों को पहुंचाना ये पहली प्राथमिकता होगी। महाजनसंपर्क अभियान के तहत लोगों से मुलाकात होगी। जो कुछ काम नौ साल के भीतर बीजेपी ने अपने शासन में किए हैं जनता तक उसे पहुंचाना है। चूंकि इसे इस तरीके से भी देखा जा सकता है कि दो हज़ार चौबीस के जो चुनाव है, लोकसभा चुनाव है, वो नजदीक है। जहां कमजोर है लोकसभा की सीटें, उन पर भी मजबूत पकड़ बनाने की इसे कवायद माना जा रहा है। तो फिलहाल आपको बता दें जो लक्ष्य है वो अस्सी करोड़ आबादी तक पहुंचने का बीजेपी ने लक्ष्य निर्धारित कर रखा है। मिशन दो हज़ार चौबीस में बीजेपी लगातार जुटी हुई है, अपने प्राण फूंक रही है। देश भर में महाजनसंपर्क अभियान जो है वो चल रहा है और ये जो अभियान का बताया जा रहा है कि दूसरा चरण है और जिसमें देश भर में बड़े नेताओं को तमाम जिम्मेवारियों को सौंपा गया है। तो चलिए बीजेपी का महाजनसंपर्क अभियान क्या है ये आपको बता दें। तो आज से अभियान का दूसरा चरण शुरू हो रहा है। देश भर में मंत्रियों, विधायकों को इस बाबत तमाम जिम्मेदारियां सौंपी गई हैं। इसी के साथ साथ लोगों से मुलाकात करने की बात कही गई है। ये जिम्मेदारी प्रत्येक बड़े नेता को सौंपी गई है। मोदी सरकार के नौ साल में किए गए तमाम कामों को बताने की जिम्मेवारी इन तमाम नेताओं पर होगी। जिस तरीके से हम आपको बता रहे हैं नौ साल तक जिस तरीके से काम किया गया है, जो भी योजनाएं हैं उन योजनाओं में विस्तार कितना हुआ, लोगों को उससे कितना फायदा हुआ, इस बाबत तमाम नेताओं को ये जिम्मेवारी सौंपी गई है। अब जो नेता हैं वह लोगों से मुलाकात करेंगे, मिलेंगे। लगभग अस्सी करोड़ लोगों से मुलाकात का लक्ष्य निर्धारित किया गया है। इसे हम ऐसे भी समझ सकते हैं कि लोकसभा चुनाव चूंकि नजदीक भी आ रहा है, बीजेपी की तमाम जो लोकसभा की सीटें हैं उसको वह मजबूत कर रहे हैं, उस पर भी काम करने की योजना इसे कही जा सकती है। और बीजेपी का एक फॉर्मूला भी यही है कि एक तरफ से इलेक्शन जब खत्म होते हैं उसके बाद दूसरे इलेक्शन के दूसरे तैयारियों के लिए बीजेपी जुट जाती है। विधानसभा चुनाव भी और राज्यों में होने हैं, इसे इस नजरिए से भी देखा जा सकता है। कुल मिलाकर देखा जाए इस महाजनसंपर्क अभियान का सीधा सीधा मकसद ये है कि जो जनता के लिए योजनाएं तैयार की गई थी उनमें कितना अमली जामा पहना गया, कितने लोगों को उससे फायदा हुआ है, इन तमाम बातों को कहीं ना कहीं पहुंचाना ये बड़ा मकसद है। इधर जम्मू स्थित तिरुपति बालाजी मंदिर का उद्घाटन आज होना है। गृहमंत्री अमित शाह इसका उद्घाटन करेंगे। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए इसका उद्घाटन किया जाएगा। तो एल जी मनोज सिन्हा इस मंदिर में मौजूद होंगे। भक्तों के लिए आज से ही मंदिर के कपाट खुल जाएंगे। सिधरा इलाके में तिरुपति बालाजी का एक बड़ा भव्य मंदिर बनकर तैयार है। तो जम्मू में भगवान तिरुपति बालाजी के दर्शन वैष्णो दरबार के बाद जम्मू का पहला बड़ा मंदिर होगा। तो बालाजी मंदिर में मौजूद रहेंगे एल जी और तिरुपति बालाजी मंदिर के कपाट आज खुलेंगे। तो वैष्णो दरबार के बाद जम्मू का ये पहला भव्य और बड़ा मंदिर है। जम्मू स्थित तिरुपति बालाजी मंदिर का उद्घाटन आज होगा। और खास बात और अहम बात यह भी है कि आज से ही इस मंदिर के कपाट लोगों के दर्शन के लिए, श्रद्धालुओं के दर्शन के लिए खोल दिए जाएंगे। चाहे तिरुपति बालाजी मंदिर की खूबियां क्या है, किस तरीके से इस मंदिर का निर्माण किया गया है, मायने क्या रखता है, जरा समझिए। जम्मू में धार्मिक पर्यटन को इससे बढ़ावा मिलेगा, ये पहली खबर है। और इसी के साथ आपको बता दें कि स्थानीय अर्थव्यवस्था को भी इससे बड़ा लाभ होने वाला है। तिरुपति बालाजी मंदिर को वैष्णो देवी मंदिर जैसा जोड़ा जाएगा, उसे भव्य बनाया जाएगा और मंदिर को अमरनाथ यात्रा जैसे धार्मिक पर्यटन स्थलों से भी जोड़ा जाएगा। इधर तिरुपति बालाजी मंदिर पूरे भारत से भक्तों को आकर्षित करेगा और ये पहला ही यूं कहें कि मकसद भी रहेगा और इसी तरीके से जम्मू की जो भव्यता है उसमें चार चांद लगाएगा। तो फिलहाल तिरुपति बालाजी मंदिर के लिए ये खास मायने हैं। किस तरीके से देखिए हम आपको दिखा रहे हैं उनकी तस्वीरें अंदर से। आज इस भव्य मंदिर का उद्घाटन होना है। इधर राजस्थान के जयपुर से बड़ी खबर है, जहां पांच I P S अधिकारियों के तबादले किए गए हैं। राहुल प्रकाश बने हैं डी सी पी ट्रैफिक, रुपिंदर सिंह को भरतपुर आई जी बनाया गया है, रामेश्वर सिंह को लगाया गया है उप महानिरीक्षक पद पर। इधर पुलिस सतर्कता में रखा गया है। तो फिलहाल पांच I P S के तबादले किए गए हैं। राहुल प्रकाश डी सी पी ट्रैफिक बनाए गए हैं। इसी के साथ साथ रुपिंदर सिंह को भरतपुर का आई जी नियुक्त किया गया। रामेश्वर सिंह को पुलिस सतर्कता का आई जी डी आई जी नियुक्त किया गया है। इसी के साथ राजस्थान में एक बड़ा फेरबदल। इधर उड़ीसा से बड़ी खबर होगी। उड़ीसा के जाजपुर यार्ड में दर्दनाक हादसा हुआ है। ट्रेन की चपेट में आने से छह मजदूरों की मौत है और दो मजदूर घायल हुए हैं। फिलहाल जांच की बात यहां कही जा रही है। तो ओडिशा के जाजपुर यार्ड में एक बड़ा हादसा, ट्रेन की चपेट में आने से छह मजदूरों की मौत हुई है, दो लोग घायल हुए हैं। तो बारिश से बचने के लिए रेक के नीचे तमाम मजदूर रुक गए थे। ये बेहद दुखद, जहां घटना की अब उच्च स्तरीय जांच की बात कही जा रही है। तो ओडिशा का दर्दनाक हादसा अभी लोग भूले भी नहीं थे। इस बीच एक और बड़ा हादसा हुआ है। यहाँ ट्रेन की चपेट में आने से छह मजदूरों की मौत हो गई है, दो मजदूर घायल हुए हैं। कहा जा रहा है कि बारिश तेज थी और इस बारिश से बचने के लिए रैक के नीचे ये तमाम जो मजदूर हैं वो खड़े हो गए थे और इस बीच ट्रेन की चपेट में आए। इधर बड़ी खबर है जहां नाबालिग लड़की के गैंगरेप के बाद उसकी हत्या की गई है। उसी के साथ कुंदन सिंह सहित तीन आरोपी गिरफ्तार किए गए हैं। कुंदन सिंह बताया जा रहा है मुख्य आरोपी। गौर थाना क्षेत्र में ये घटना हुई है। तो यूपी के बस्ती से बड़ी खबर, नाबालिग लड़की की गैंगरेप के बाद हत्या की गई है। ये बड़ी खबर है जहां पर कुंदन सिंह सहित तीनों को आरोपी बनाया गया और फिलहाल गिरफ्तार कर लिया गया है। पुलिस उनसे पूछताछ कर रही है, जिसमें कुंदन सिंह मुख्य आरोपी बनाया गया है। तो नाबालिग लड़की से गैंगरेप के बाद हत्या, यूपी के बस्ती में बड़ा मामला सामने आया।
हुई थी। उसमें पहला थाना क्षेत्र गौर में एक युवती का शव मिला था, उसमें एफ I R थाना गौर पर पंजीकृत हुई थी। उसमें पहला अभियुक्त चार घंटे में गिरफ्तार कर लिया गया था। बाकी के दो अभियुक्त भी गिरफ्तार हो गए हैं। छत्तीस घंटों में तीनों अभियुक्तों को गिरफ्तार कर आगे की कार्रवाई की जा रही है। इन पर सख्त से सख्त कार्रवाई होगी।
इधर महाराष्ट्र के ठाणे से बड़ी खबर है, जहां शीलफाटा सर्कल के पास भीषण सड़क हादसा हुआ। बच्चे की ट्रक की चपेट में आने से मौत हुई है। शवों को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल भेजा गया है। तो महाराष्ट्र के ठाणे से बड़ी खबर है, जहां पर शीलफाटा सर्कल के पास एक बड़ा हादसा हुआ है। शीलफाटा जगह है जहां पर बच्ची की ट्रक के चपेट में आने से दर्दनाक मौत हुई है। तो फिलहाल शव को पोस्टमार्टम के लिए अस्पताल भेजा गया है। तस्वीरें भी जरा दिखा रहे हैं आपको किस तरीके से ये वही ट्रक है जहां पर बच्ची इसकी चपेट में आ गई। बच्ची की दर्दनाक मौत हुई है। शीलफाटा सर्कल के पास ये भीषण हादसा और एक बच्ची की इसमें मौत हुई है। फिलहाल शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया है। जांच पड़ताल की जा रही है। तमाम वजहों का पता लगाया जा रहा है कि किस वजह से ये बच्ची इस ट्रक की चपेट में आई, क्या ट्रक की स्पीड तेज थी, क्योंकि जो हम देख पा रहे हैं वो रिहायशी एरिया दिख रहा है। तो फिलहाल आपको बता दें, भीषण सड़क हादसा शीलफाटा सर्कल के पास, जहां पर एक बच्ची की मौत की खबर आई है। तो बच्ची ट्रक की चपेट में आ गई है। फिलहाल शव को पोस्टमार्टम के लिए भेजा गया है। पुलिस अब हर एंगल से जांच पड़ताल कर रही है कि आखिरकार इतना भीषण हादसा कैसे हुआ।
आर बी आई की मौद्रिक नीति की बैठक का तीसरा दिन आज है और आज पॉलिसी रेट पर आर बी आई बड़ा फैसला भी सुनाएगी। गवर्नर शक्तिकांत दास की अध्यक्षता में बैठक होनी है। आर बी आई के गवर्नर शक्तिकांत दास आज एक बड़ा फैसला सुनाए जा रहे हैं और मुद्रा स्फीति के अठारह महीने के निचले स्तर पर पहुंच गई है। चार दशमलव सात फीसदी मुद्रास्फीति होने पर एम पी सी की ये बड़ी बैठक मानी जा रही है। तो फिलहाल आपको बता दें, बड़ी खबर है जहां चार दशमलव सात प्रतिशत मुद्रास्फीति होने पर एम पी सी की बैठक होगी। आर बी आई की मौद्रिक नीति की बैठक आज तीसरा और अहम दिन है, जहां पर आज पॉलिसी रेट पर आर बी आई अपना फैसला सुनाएगी। तो गवर्नर शक्तिकांत दास की अध्यक्षता में बड़ी और अहम बैठक है, चूंकि मुद्रास्फीति के अठारह महीने के बाद चूंकि निचले स्तर पर पहुंच गई है, जिसकी अब जांच भी की जा रही है, विचार विमर्श किया जा रहा है और आज इस बाबत गवर्नर शक्तिकांत दास एक बड़ा और अहम फैसला सुनाने जा रहे हैं। तो आज पॉलिसी रेट पर आर बी आई अपना मत रखेगी, अपना ध्यान रखेगी और उसी के साथ साथ एक बड़ा फैसला भी इस बाबत लिया जाएगा। तो चार दशमलव सात प्रतिशत मुद्रास्फीति होने पर एम पी सी की बड़ी बैठक है आर बी आई की। बढ़ेंगे आगे, यहां पर एयर इंडिया विमान के यात्री रूस में फंसे हुए हैं। जी हां, बड़ी खबर है जहां यात्रियों को निकालने के लिए दूसरी फ्लाइट को भेजा गया है। दिल्ली सैन फ्रांसिस्को की उड़ान पर रोक लगी थी और विमान को बुधवार को मुंबई से दूसरी फ्लाइट को रवाना किया गया। दोपहर तीन बजकर बीस मिनट पर यह फ्लाइट भेजी गई है। आज रूस पहुंचेगी फ्लाइट, रवाना होगी सैन फ्रांसिस्को। तो फिलहाल आपको बता दें कि रूस में किस तरीके से भारतीय विमान फंसा और लोग बेहद परेशान नजर आ रहे हैं। इस बीच किस तरीके से एयर इंडिया का जो यात्री विमान फंसा है, ऐसी तस्वीरें भी हमने आपको दिखाई थी। तो फिलहाल रूस में किस तरीके से एयर इंडिया का विमान फंसा हुआ है, हम लगातार जानकारी दे रहे हैं। एयर इंडिया की उड़ान संख्या A I one seven three विमान में सवार थे दो सौ सोलह यात्री और सोलह चालक दल सवार थे। यहाँ पे कहा जा रहा है कि तकनीकी खामियां हुई, उसी की वजह से रूस में इसे उतारा गया विमान को, जहां रूस की सरकार ने सभी यात्रियों को सुविधा मुहैया कराई है। गद्दों और खाने पीने की चीजों की व्यवस्था रूस की सरकार ने की है। रूस के परिवहन मंत्री एलेक्सी सिरोपास का बयान आया है कि सभी यात्रियों को हवाई अड्डे के पास एक स्कूल में रखा गया है। छोटे बच्चों के साथ यात्रा कर रही महिलाओं के लिए अलग से व्यवस्था है। इन महिलाओं और बच्चों को मेडिकल कॉलेज के डोरमेट्री में रखा गया है। फिलहाल आपको बता दें कि आज अस जो विमान है जो कि भारत से रवाना हुआ है अपने तमाम यात्रियों को लेने के लिए, आज पहुंच जाएगा। इसके बाद समस्याओं का अंत होगा। चूंकि हम तस्वीरें लगातार आपको दिखा रहे हैं किस तरीके से रूस ने यहाँ पर व्यवस्था जरूर की गई है, लेकिन लोगों की जो स्थिति है वो काफी चिंताजनक इस वक्त बनी हुई है। इधर मुंबई के ठाणे से बड़ी खबर है, जहां लिव इन में रह रही महिला की हत्या की खबर आ रही है। तो बड़ी खबर है जहां फ्लैट में शव के कई टुकड़े मिले हैं। लिव इन पार्टनर ने वारदात को अंजाम दिया है। पड़ोसियों को दुर्गंध आने पर पुलिस को सूचित किया गया था। पुलिस ने आरोपी को फिलहाल हिरासत में लिया है। तो बड़ी खबर है जहां लिव इन पार्टनर ने वारदात को अंजाम दिया, फ्लैट में शव के कई टुकड़े मिले। तो किस तरीके से महिला को मौत के घाट उतारा गया है उसी के पार्टनर के द्वारा। जब पड़ोसियों को शव की दुर्गंध आई तब इस बाबत पुलिस को सूचित किया गया। हालांकि पुलिस ने आरोपी को हिरासत में लिया गया है। हालांकि बड़ी और अहम खबर है, चूंकि इस तरह के जो मामले हैं लगातार सामने आ रहे हैं। तो लिव इन में रह रही महिला की हत्या की गई है। तो श्रद्धा मर्डर केस जिसे देश भूला भी नहीं है, उसके बाद लगातार इस तरह के मामले सामने आ रहे हैं। ये बड़ी खबर है महाराष्ट्र से, जहां पर पड़ोसियों ने दुर्गंध जब उनको आई शव की, तब पुलिस को सूचना दी गई। हालांकि पुलिस ने आरोपी को हिरासत में लिया है और अब उससे पूछताछ जारी है। लेकिन बड़ी खबर यह है कि श्रद्धा, देखिए वो जगह दिखा रहे हैं, वो तस्वीर दिखा रहे हैं।
नयानगर पुलिस स्टेशन में गीता आकाश गंगादीप करके आकाशदीप करके सोसाइटी, वहाँ पे एक सातवें फ्लोर पे फ्लैट से एक बदबू आने का इंफॉर्मेशन मिला था। मौके पे पुलिस ने आके वो फ्लैट चेक किया तो वहाँ पे एक डेड बॉडी मिली है जिसका पीसेस करने का कोशिश किया गया। बाद में इन्वेस्टिगेशन में ऐसा पता चला है कि एक मनोज साने और सरस्वती वैद्य करके दो कपल, ये जो कपल था ये लिव इन रिलेशनशिप में ये ये मौके पे रह रहा था।
और इसी के साथ इस बुलेटिन में अभी के लिए बस इतना ही। वक्त छोटे से ब्रेक का हुआ है, फौरन लौटेंगे हम, कहीं मत जाइएगा।